सीरियल किलर वाली फिल्म्स बहुत देखी होंगी आपने, लेकिन अगर कोई फिल्म की वजह से सीरियल किलर बन जाए तो आइडिया अच्छा लगा ना, बॉलीवुड को बेच देते हैं। ऊप्स, हम थोड़ा सा लेट हो गए। चुप, काफी टाइम से बॉलीवुड की सस्पेंस थ्रिलर बैटरी जो एकदम लो चल रही थी उसको चार्ज करने मार्केट में ये फिल्म उतर आई है। सबसे पहले तो वार्निंग ले लो, फिल्म बच्चों के लिए बिल्कुल नहीं है, खून खराबा थोड़ा ज्यादा है तो जिसे दिक्कत होती है वो भी फिल्म से दूर रहे। कहानी शुरू होती है आज से ऑलमोस्ट साठ साल पीछे, जब गुरुदत्त इंडियन सिनेमा के लेजेंड, उनकी फिल्म कागज के फूल रिलीज होती है। उस जमाने में इस फिल्म की क्रिटिक्स ने ऐसी धज्जियां उड़ाई कि बेचारे गुरुदत्त इसके बाद कोई दूसरी फिल्म नहीं बना पाए और थोड़े टाइम बाद डिप्रेशन से उनकी डेथ हो गई। अब स्वर्ग भी यहाँ नर्क भी यहाँ, पुराने पापों का फल साठ साल बाद मिलेगा। कोई गुरुदत्त का बदला लेने आ गया है, उसका शिकार film critics. Number one, bathroom में मिलते हैं, कमोड के ऊपर मुंह को टेप से सील कर दिया। नंबर टू, रेलवे ट्रैक पर फर्स्ट हाफ सेकंड हाफ की तरह आधे आधे हिस्सों में इनका शरीर काटा गया। नंबर तीन, क्रिकेट पिच पे ग्यारह फील्डर्स की जगह शरीर के ग्यारह टुकड़े रख दिए। अब ये डरावना सिलसिला यूं ही चलता रहता बिना रोक टोक, अगर मुंबई पुलिस इस खतरनाक आर्ट बनाने वाले आर्टिस्ट का ऑटोग्राफ लेने का प्लान ना बनाती। सस्पेंस, थ्रिल, मर्डर सब हो गया, बचा क्या? रोमांस, टेंशन नॉट, वो भी मिलेगा। हीरो है हीरोइन है, दोनों में लव एट फर्स्ट साइट हो गया, पहली नजर का प्यार। लेकिन मजेदार चीज जानते हो, हीरो ने हीरोइन को सबसे पहला गिफ्ट क्या दिया? कागज के फूल खुद अपने हाथों से तैयार करके। देखो बॉस, चुप एक एक्सपेरिमेंटल टाइप का सिनेमा है, बोले तो कुछ अलग करने की कोशिश, इससे पहले ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला होगा आपको। बॉलीवुड में खून खराबे वाली मूवीज बनती रहती हैं, लेकिन फिल्मों के लिए किसी को मार डालना, इस आइडिया को सोचकर ही अंदर से पेट में गुड़गुड़ होने लगती है। बोले तो स्टार देने वालों को स्टार देना, क्रिटिक्स का क्रिटिक, फिल्म का कॉन्सेप्ट बहुत ही यूनिक और पावरफुल है। दो हज़ार अठारह में एक फिल्म आई थी तुम्बाड़ नाम से, टोटल उसने सिर्फ तेरह करोड़ रुपए कमाए। उस टाइम जब मैंने वो फिल्म देखी तब दिमाग में ख्याल आया, ये जो क्रिटिक्स वगैरह हैं ये इतनी अच्छी फिल्म के बारे में बात क्यों नहीं कर रहे हैं, इनको सजा मिलनी चाहिए ऐसी गलती की, जानबूझकर पब्लिक के टेस्ट को खराब कर रहे हैं। और अब उस बात को चुप ने सच कर दिया है, ये सोचकर ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। यही इस फिल्म का एक्स फैक्टर है जो स्क्रीन पे दिखाया जाएगा, उससे मैं और आप कनेक्टेड हैं, सिनेमा की दुनिया उसमें हम सब जीते हैं। अब वहाँ एक सीरियल किलर की एंट्री हुई है जिसको लोगों को काटने में एंजॉयमेंट मिलता है और इन सब की जान मेरी आपकी वजह से गई है। ये डर सिर्फ फिल्म ही नहीं, रियल रियल सा लगता है। चुप हमारी दुनिया में घुस जाती है, जबरदस्त एग्जीक्यूशन है फिल्म के आइडिया का। और सबसे कमाल की बात, चुप किसी एक्टर की फिल्म नहीं है, ये एक डायरेक्टर्स फिल्म है, आर बाल्की के इशारों पे कैमरा चलेगा। बोले तो कुछ एक्टर्स होते हैं ना जो जबरदस्ती नाइन्टी परसेंट फिल्म के हर सीन में घुसते हैं, वो चक्कर यहाँ नहीं है। यहाँ कहानी फिल्म की असली हीरो है और बाकी एक्टर्स वगैरह उसमें सपोर्टिंग रोल प्ले कर रहे हैं, इसीलिए आंखों से ज्यादा दिमाग को सेटिस्फेक्शन मिलेगा आपके। प्लस अगर आप रेट्रो सिनेमा को आज भी फॉलो करते हो, स्पेशली गुरुदत्त के फैन हो, तो चुप के अंदर उनकी फिल्मों के बहुत सारे रेफरेंसेज हैं। प्लस साठ साल पुराने वाले फील को जिंदा करने के लिए वहां से कुछ गाने भी उठा के फिल्म में सही जगह पे सही टाइम पे इस्तेमाल किए गए हैं। प्यार हो जाएगा आपको म्यूजिक से। अभी देखो Dulquer Salmaan, इस नाम को अच्छे से याद कर लीजिए, ये बंदा अकेले अपने दम पर पब्लिक का टेस्ट बदल सकता है। थोड़े टाइम पहले सीतारामम और अब चुप, दुलकर का स्क्रिप्ट सिलेक्शन बहुत अमेजिंग है। अगर आप अच्छा सिनेमा देखना चाहते हो तो इस बंदे की सारी फिल्म देख डालो।
सनी पाजी इज बैक, स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर है उनका फिल्म में जो काफी सूट भी करता है। उनके फैंस तो इस कमबैक से मनमोहित होने वाले हैं। श्रेया धनवंतरी एकदम स्मूथ, एकदम नेचुरल, कहानी कोई भी हो, किरदार कोई भी हो, ये बीच में फिट हो जाती हैं और chup की कहानी इनके बिना अधूरी रह जाती। बॉस मेरी तरफ से फिल्म को मिलेंगे पांच में से चार स्टार्स। पहला तो फिल्म का कॉन्सेप्ट ओरिजिनल एंड दमदार, दूसरा कहानी फिल्म की हीरो है, ये कोई एक्टर्स का फैशन शो नहीं है। तीसरा फिल्म में डाले गए रेट्रो म्यूजिक प्लस गुरुदत्त वाले रेफरेंसेस। चौथा दुलकर, श्रेया और सनी सर का no nonsense natural performance. Negatives में आधा तो कटेगा, फिल्म क्या बन सकती थी लेकिन इंडस्ट्री की ज्यादा पोल खोल ना करके सेफ खेलने के लिए, और आधा क्लाइमेक्स थोड़ा हड़बड़ी जल्दबाजी में फिनिश करने के लिए। मेरी एडवाइस, फिल्म देखो आज के आज सिर्फ पचहत्तर रुपए में टिकट मिल रहे हैं, लेकिन ये फिल्म पूरे चार सौ पाँच सौ वाला मजा देगी, गारंटी मेरी। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.